हमें पहला काम करना क्या होगा और पहला काम करना होगा सबसे पहले इन दोनों डायरेक्टी से बाहर निकलना होगा उसके लिए हमें यहाँ पर टाइप करना होगा CD और फिर path लगाना होगा और इंटर करना होगा जैसे हमने CD path इंटर किया तो हम इन सभी डिरेक्टी से बाहर आ गए direct हम C में पहुँच गए देखिए DOS में काम कर क्या सकते हैं जैसे आप folder बना सकते हैं folder को remove कर सकते हैं फाइल बना सकते हैं फाइल को copy कर सकते हैं फाइल को delete कर सकते हैं फाइल का नाम बदल सकते हैं छिपा सकते हैं और साथ साथ badge फाइल बना सकते हैं इसे बहुत सारे काम आप यहाँ पे कर सकते हैं तो आईए हम सबसे पहले एक डिरेक्टी बनाना सिखते हैं कि क फुल कॉमा इसको हम कॉलन नाम से भी जानते हैं सिफ्ट के साथ L के ठीक भगल बटन है उस की को दबाएंगे और इंटर की को प्रेस करेंगे तो हम इस वक्त D में आ गए यह होता है ड्राइब को चेंज करना अब अगर डिरेक्टी बनाना है चलिए वापस C में चलते हैं लिखते हैं अब उसके वाद डिरेक्टी बनाना है तो हमें लिखना होगा MD MD means होता है making directory MD space अब उस डिरेक्टी का नाम देंगे जो हम बनाना चाहते हैं एक सिंपल सा नाम RAM तो RAM नाम की डिरेक्टी बन गए यह बता रहा है इस सब डिरेक्टी और file RAM आल्रेडी exit RAM पहले से बनी है तो अगर RAM को आप open करना चाहते हैं तो तो ठीक है नहीं तो अगर आप दूसरी डिरेक्टी बनाना चाहते हैं तो आप फिर से MD space मालिजे रामू आपने दे दिया तो रामू नाम की बन गई अब अगर आप open करना चाहते हैं तो आपको करना गया आपको लिखना CD space फिर आप वही नाम देंगे जो आपने MD के साथ दे रखा है